हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel paint junction Panipat में। इस वीडियो में दोस्तों आप देखेंगे कि Buffing कैसे की जाती है PU Paint के ऊपर। ये देखिए हमने इस पर जो है Buffing किया हुआ है। ये PU Paint के ऊपर मशीन से जो है Buffing की जा रही है। इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि Buffing कैसे की जाती है। ये देखिए साठ अठारह नंबर का प्यू पैलेट का पेंट हमने किचन कैबिनेट्स के ऊपर किया हुआ है। ये देखिए दोस्तों, ये बोर्ड के ऊपर जो है एमडीएफ लगाकर PU Paint किया हुआ है हमने पहले इस पर। ये देखिए ग्रीन कलर का कोड जो है साठ अठारह नंबर है। ये देखिए हमने पिछले वीडियो में जो है इसके पिछले पार्ट में हमने ये PU Paint करके दिखाया था। ये देखिए वैसे तो उसमें चमक थी, फिर भी हमें जो है इस पर जो है थोड़ा रफ था, तो उसे घिसाई करने के लिए हमने जो है इस पर रबिंग का प्रोसेस किया। ये देखिए पंद्रह सौ नंबर का रेगमार हमने इस पर पहले पानी में भिगो भिगो कर इस पर लगाया है। इसे सूखा नहीं काटना दोस्तों, जैसे सीलर को काटा जाता है। ये टॉप कोट आप अगर कोई भी Buffing में करते हैं तो उसको जो है पानी से ही कटाई किया जाता है। अगर आप सूखा उसको काटेंगे तो स्क्रैच बहुत बन जाएंगे और वो कटेगा भी नहीं। काफ़ी मजबूत होता है जो PU Paint का टॉप कोट होता है। ये देखिए हमने जो है इसको पानी लगा लिया है। जिस प्रकार दोस्तों पत्थर की घिसाई की जाती है उसी प्रकार हमने जो है इसकी भी क्लॉकवाइज घिसाई करनी है। साइडों पे आप सीधे सीधे भी इस पर रेगमाल लगा सकते हैं। हमने जो है सबसे पहले इस पर पंद्रह सौ नंबर से रेगमाल लगाया है। अगर आपके पेंट में ज़्यादा रफ आ चुका है तो आप छः सौ या आठ सौ नंबर से भी शुरुआत कर सकते हैं। हमारे पेंट के अंदर जो है दोस्तों रफ नहीं था, हमने ज़्यादा रफ नहीं उसमें बनाया था, तो हमने जो है इसको पंद्रह सौ और दो हज़ार नंबर से ही रेगमार घिसाई किया है। ये देखिए क्लॉकवाइज हम इस पर घिसाई करा है पानी से। पहले पा, पानी से हमने पंद्रह सौ नंबर अच्छे से लगा लेना है, जिससे कि जो है रफ सारा कट जाए। और जो चमक उठानी है दोस्तों, हमने दो हज़ार नंबर का रेगमार सफाई के तौर पर हमने इस पर अच्छे से दौड़ा देना है। ये देखिए घिसाई होने के बाद ये जो है पेंट आपको ऐसी फिनिश दिखेगी। वैसे तो मुलायम इसमें दोस्तों पूरी आ चुकी है, लेकिन जो आप देख सकते हैं थोड़े बहुत इसमें जो है रेगमार और पानी के जो है दाग से लगे हुए हैं।
अब इसे ख़त्म करने के लिए दोस्तों हमें Rubbing compound का प्रयोग करना पड़ेगा। जो हमने इस पर पानी लगाया था पेंट पर, उसके दागों को जो है Rubbing compound चूस लेगा और जो है इस पर अच्छी फिनिश आने लगेगी और वैक्स से इस पर एक लेयर बन जाएगी, जिससे जो है ये अच्छा मुलायमी वाला फिनिश देगा और चमक भी अच्छी देगा। ये देखिए हमने जो इस पर जो डस्ट बनी हुई थी दोस्तों, गीली कटाई के बाद उसे जो है कपड़े से दोबारा से साफ़ कर लेना है। अब हमने इस पर जो है दो क्रीम इस्तेमाल की है। एक रबिंग Wax Cream है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो वैक्स है वाइट वाली, और जो येलो वाली है वो Rubbing compound है। Rubbing compound से ही दोस्तों जो है इसका पानी जो है सूख जाएगा और जो वैक्स है वो इस पर शाइन का काम करेगी। हमने दोनों क्रीमें जो है दोस्तों इस पर इकट्ठे लगा दी थी, क्योंकि हमने इसकी घिसाई अच्छे से कर ली थी तो हमें एक ही बार इसकी Buffing करनी पड़ी। नहीं तो आप अगर आपके पेंट के अंदर थोड़ा दाना या रफ ज़्यादा है और जो आपने घिसाई अच्छे से नहीं करी तो आप इसको अलग-अलग भी लगा सकते हैं। ये देखिए हमने इसको थोड़ा सा पानी का छींटा लगा लिया इस पर हल्का सा, क्योंकि इसे हमने सर्दी के मौसम में जो है Buffing किया था तो क्रीम जल्दी ना सूख जाए, इसलिए हल्का सा पानी लगाकर दो दो बूंद, दो चार बूंद पानी के डालकर हमने इसे एक कपड़े की गद्दी से जो है मलमल का कपड़ा या धोती का कपड़ा ले सकते हैं आप, और इसे अच्छे से फैलाना है पेंट पर, ताकि ये पूरे पेंट पर जो है अच्छे से फैल जाए। कोई भी हिस्सा इसका छूटना नहीं चाहिए दोस्तों, नहीं तो जो है वहाँ पर जो है अलग फिनिश आएगी। मशीन का प्रयोग हमने दोस्तों इसमें काफ़ी बाद में किया है, पहले हमने इसको हाथ से ही अच्छे से घिसाई करना है। जो मशीन का काम है दोस्तों वो मशीन ही करेगी। अगर आपके पास मशीन नहीं है तो चिंता मत मानिए, आप जो है इसको दो कपड़े ले लीजिए और जैसे ये घिसाई कर रहा है, जो क्रीम लगा रहा है इस पर कारीगर, उसी प्रकार आप भी इसको जो है क्रीम को फैला दीजिए और दो चार मिनट के बाद जो है जब वो हल्का हल्का रफ हो जाए, सूख सा जाए जो है क्रीम, उसे जो है एक साफ कपड़े से, धोती या मलमल वाले कपड़े से उसे अच्छे से जो है आपने सफाई कर देना है। जितना आप उसे रगड़ेंगे उतनी आपकी जो है पेंट में चमक बढ़ती जाएगी और फिनिशिंग अच्छी आ जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। हमारे चैनल पर इसी प्रकार के पेंट और पॉलिश से रिलेटेड, दीवार का पेंट हो या वुड पॉलिश हो, सभी तरह के वीडियोज़ आते रहते हैं। ये देखिए, अब हमने जो है इसको हाथ से भी घिसा लिया था अच्छे से। अब हमने जो है इसकी मशीन से जो है Buffing कर देनी है। हमने इसकी केवल Wool Pad से ही Buffing की है, हमने इसमें फोम पैड का प्रयोग नहीं किया दोस्तों, क्योंकि उसकी ज़रूरत भी नहीं थी। ये देखिए, अगर आप PU paint में Buffing भी करना चाहते हैं दोस्तों तो पहले जो है PU paint का बेस बढ़िया बनाइएगा, क्योंकि जब तक आपका PU paint अच्छा नहीं होगा जब तक आप इस पर Buffing करेंगे तो उसमें जो है आपको काफ़ी दिक्कत आएगी। इसलिए आपको जो है Buffing करने से पहले, ये देखिए दोस्तों, जो हमने Buffing से पहले जो इस पर पेंट किया था उसका वीडियो मैं दोस्तों ऊपर आई बटन में आपको दे दूंगा। आप ऊपर आई बटन में जाकर वो वीडियो भी देख लीजिएगा कि Duco paint या PU Paint का बेस किस प्रकार बनाया जाता है और पेंट कैसे किया जाता है। उसमें मैंने डिटेल में जो है दो तीन वीडियो बनाए हुए हैं, उनका लिंक मैं ऊपर लिंक डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन दोनों में डाल दूंगा, आप वहां जाकर उनको देख सकेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब जो है इसकी Buffing जो है फाइनल होने लगी है, आप देख सकते हैं। अगर Wool Pad का थोड़ा बहुत डस्ट आ जाता है तो आप उसे कपड़े की सहायता से साफ़ कर सकते हैं। ये देखिए, हमें जो इतनी शाइन चाहिए थी उतनी हमें इसमें आने लगी है, मिल चुकी है। मशीन जो है दोस्तों थोड़ा वाइब्रेट करती है तो आपने घबराना नहीं है, अच्छे से इसकी Buffing करनी है। थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा लेकिन फिनिश अच्छी आ जाएगी। ये देखिए, जो हमने वाइट कलर का PU Paint किया था उस पर भी अच्छे से हमने वाइट क्रीम को लगा लिया है। इस पर हमने येलो कंपाउंड का यूज़ नहीं किया दोस्तों, क्योंकि येलो कंपाउंड से जो है PU Paint थोड़ा सा ऑफ वाइट सा होने लगता है, इसलिए हमने इस पर वाइट ही क्रीम का यूज़ किया है ओनली। अगर आप Buffing क्रीम लेना चाहते हैं तो आप थ्री एम या वैक्स पोल कोई सी भी ले सकते हैं। इस पर भी हमने सेम जो है मशीन से ही Buffing की है।
ये देखिए दोस्तों, जैसे पत्थर की घिसाई की जाती है वैसे इसकी भी घिसाई और Buffing की जाती है। आप देख सकते हैं इसमें जो है फिनिशिंग हमें मिल चुकी है। अगर आप मशीन से नहीं Buffing करना चाहते और हाथ से रगड़ना चाहते हैं तो आपको थोड़ी ज़्यादा घिसाई ज़्यादा घिसाई और ज़्यादा ही हाथ से मेहनत करनी पड़ेगी दोस्तों, और ऐसी फिनिश आपको मिल जाएगी, आप टेंशन नहीं लीजिएगा। ये देखिए जो है फिनिश इसमें आ चुकी है। ये देखिए फाइनल होने के बाद ये देखिए किचन कैबिनेट्स में जिस पर एमडीएफ लगा होता हमने इस पर Duco paint करके Buffing करके जो है इसे दिखा रहे हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर आप ऐसे ही पेंट और पॉलिश से रिलेटेड वीडियो और भी देखना चाहते हैं तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसमें वॉल पेंटिंग और Duco paint या।